अलो एन वेलकम टू होग तुशान्त यादो वी आर नौ 20K प्लस फैमिली और कॉंगर्स रिलेशन तो अलव यू और थैंक यू पॉर यूर लव और सपोर्ट वेरी वेरी ग्रेटिटीटू तो अलव यू आम ग्लाड कि मैं यह बोल पाने का मुझे मौका मिल रहा है कि हम 20 लव मी यू प्रम लॉंग टाइम सपोर्ट करते रहे आप लोग शेर करते रहे वीडियो को लाइक करते रहे कॉमेंट करते रहे मैंने इस चैनल पर एक चीज़ करनी की कोशिश किये है वह सिफ कॉलिटी एजूकेशन मैंने कॉंटिटी पर फोकस नहीं किया है आम सॉरी कॉमेंट्स पढ़ने के बाद मुझे बड़ी स्टिस्फेक्शन महसूस होता है आपके कॉमेंट्स बड़े प्यारे-प्यारे हैं और आज तक मुझे सवभाग गे मेरा कि मुझे नेगेटिव कॉमेंट्स ज्यादा पढ़ने नहीं मिले और मैं बहुत खुश हूं और इस पचार का जो सक्सिस यूटूब फैमिली हम बना चुके हैं इसके पीछे की स्टोरी क्या है आपके लिए हो सकता है यह नमबर फोटा हो पर मेरे लिए बहुत बड़ा नमबर है और यह धीरे-धीरे ऐसी ग्रो होता रहेगा थोड़ा स्लो ग्रो हो रहा है यूटूब चैनल प सकता है आपने सुनी हो पर फिर भी यह नम बेंग विट मी यह ना मेरे साथ सुनने की कोशिश कीजिएगा एक गाउम में वाटर की बड़ी प्रॉब्लम थी पानी की बड़ी समस्या होने करन लोगों ने सोचा कि वेल का कंस्ट्रक्शन किया जाए और देखा जाए कि पानी निकाल लें और वटर की समस्या को दूर किया जाए तो फिर गाउम वाल नों सोचा कि ठीक है वेल का कंस्रक्शन करना है तो कहा करें फिर किधर खोदना चाहिए तो किसने बोला वो नीम के पेड़ के नीचे खोद लें किसने पूचा कि बोला कि स्कूल के पीछे वाली जो है वहाँ पर वेल का construction कर लिया जा तो अज बहतर होगा कई लोगों अपनी राय दी और फिर सब आपसी सहमती पर आ गए कि चलो यहाँ पर लेटसे पर वेल का construction हुआ जाए ठीक है भाई खोदना शुरू किया गया 20 फिट तक खोद लिया गया पानी नहीं निकला तो एक पीछे से वाज आई कि मैंना तो पहले ही कहा था वो पीपल के पेड़ के नीचे खोद लिया वहाँ पानी नहीं निकला फिर वो तीसरा आत्मी चला था क कि नीम के पेड़ के नीचे अगर खोदोगे तो वहाँ पर जरूर आपको पानी मिल जाएगा तो सोचा चलो इसको भी ट्राई कर लेते हैं फिर वो नीम के पेड़ के नीचे चले गया वहाँ पर भी 20 फिट खोदा वहाँ पर भी नहीं निकला और एसे करते करते चार-5 अगर एक ही जगा पर उतनी महनत कर दी होती तो आप 100 फीट नीचे आप खोद पाते और आपको पानी भी मिलता और पानी पीने का मज़ा भी आता सेटिसफेक्शन भी मिलता और पानी की जो त्रफती होती उसका अलग ही मज़ा था इस स्टोरी का में कोर पॉइंट क्या था जिसे मैं कहता हूँ कीवर्स Central point क्या था Central point of focus अब distract नहों अपने गोल से मेरे YouTube पर सो व्यूज पचास व्यूज कभी 75 व्यूज कभी कोई और बोल दिया कि YouTube कहां कर रहा हो तुम छोड़ो यह सब पढ़ाना वड़ाना अपने किसी और चीज़ पर focus करो यह करो वह करो a b c d d सब कुछ इतने डेर सारे उन्होंने पॉइंट्स बताए कि यह कर लो यह option अच्छा ठीक है पर मुझे सिर्फ एक चीज़ पता थी वह है कि मैं जो कर रहा हूं उसमें मुझे satisfaction मिल रहा है और मुझे इसके रिजल्ट के बारे में ज्यादा नहीं सोचना है कि क्या होगा बांते में मुझे काम में मजा आ रहा है मुझे पढ़ाने में मजा रहा है मुझे इसमें passion फील होता है यह मेरा passion है यह करने में मुझे आ रहा था मजा और मैं कर रहा था अपने goal पर focus मैं हिमत नहीं हार रहा था कि 100 व्यूज आए 105 व्यूज आए मैं सोच रहा था कि 100 लोग चाहूंगा कि अगर आपने UPSC के बारे में अपना गोल सेट कर रखा है आप फोकस महां पर है आपका तो उसी फोकस पर लगे रही है कोई कहाएगा बैंक एक्जाम देदो बैंक पियो हो गया ग्रूप D हो गया ग्रूप C हो गया UPPCS हो गया एक्जाम आप किसी की भी देदो म मत करते रहे डिस्ट्रैक करने वाले बहुत आएंगे इस दुनिया में आपको गोल के लेकिन आपको अपने उपर बिलीफ रखना है कि नहीं साब यह हमसे हो सकता है हार मत माने तो हिम्मत नहरियो अपनी जगाते खड़े रहो तक खुद पर कर विश्वास दूजा रब उन करने का मज़ा भी आएगा आज के लिए इतना ही थैंक यू नमस्ते चेहंद